Hello guys, welcome to special education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Special Education. सो दोस्तों, आप सभी कैंडिडेट्स ने Punjab Haryana High Court का ड्राइवर का फॉर्म फिल कर दिया होगा। तो मेरे पास काफ़ी सारे कैंडिडेट्स के कमेंट आ रहे थे कि सर ड्राइवर के क्वेश्चन पेपर में किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे एंड कंप्लीट पेपर का पैटर्न प्रोवाइड करवा दो। तो आज की इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे एंड uh, ये वीडियो देखने के बाद आपको पता लग जाएगा कि पेपर का पैटर्न क्या होगा, किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। तो पहले तो मैं बता दूं, आपके दो टाइप के क्वेश्चन आते हैं। पहला टाइप का आएगा जो कि आपके ड्राइविंग से रिलेटेड है या फिर ट्रैफिक रूल से रिलेटेड क्वेश्चन है। लाइक uh, अगर किसी का रोड पे एक्सीडेंट हो गया तो आपको क्या करना चाहिए, अगर आप जा रहे हो तो ट्रैफिक रूल्स के रिगार्डिंग आ जाएगी, लाल बत्ती पीली बत्ती ये सब हो तो आपको क्या करना चाहिए। इसके अलावा कोई आपको ओवरटेक करे या कोई बहुत धीरे चल रहा है या कोई बहुत तेज़ चल रहा है तो इन सब चीज़ों में आपका क्या एक्शन होगा, इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। सेकंड आपके सिंबल से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, मतलब जो भी आपके Traffic Symbols होते हैं उससे रिलेटेड। तो दोस्तों मैं आप लोग को 80 क्वेश्चन प्रोवाइड करवा रहा हूँ, मतलब एक तरीके से 80 Symbols प्रोवाइड करवा रहा हूँ ट्रैफिक रूल्स के। मतलब ये पीडीएफ अगर आप लोगों ने अच्छे से कर ली, इससे बाहर आप लोग का एग्जामिनेशन में कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा। एंड इसके अलावा 50 प्लस क्वेश्चंस मैं आपको ड्राइविंग के क्वेश्चंस प्रोवाइड करवा रहा हूँ, ठीक है, जो भी ट्रैफिक से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो 50 प्लस 80 मतलब 130 के आसपास आपको क्वेश्चन प्रोवाइड करवा रहा हूँ, जिसका लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जाके आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। और इस वीडियो में मैं आपको पैटर्न बताऊंगा कि एग्जामिनेशन में कैसे क्वेश्चन आते हैं। आ, मैं आपको डेमो के क्वेश्चंस करवाऊंगा, वो क्वेश्चंस देखने के बाद आपको पूरा आइडिया लग जाएगा कि हाँ इस टाइप के डेफिनेटली एग्जामिनेशन में आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। बट उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, then please do subscribe the channel, also press the bell icon so you can get all the latest update from our channel. So दोस्तों अच्छे से करना, एक एक चीज़ मैं आपको बहुत स्लो वे में, ईजिली वे में समझाऊंगा। सो वीडियो को एंड तक पूरा जरूर देखना, वीडियो ये वाली लंबी हो सकती है। अगर आप कहोगे तो मैं सेकंड पार्ट भी लेकर आऊँगा। This is your part number 1, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, how old do you need to be drive a gearless two wheeler. मतलब गियरलेस टू व्हीलर चलाने के लिए आपकी उम्र कितनी होनी चाहिए। ऑप्शंस आपके सामने और उसका राइट आंसर है 16 ईयर। अब कुछ कैंडिडेट्स के माइंड में आएगा गियरलेस टू व्हीलर कौन से होते हैं, तो सिंपल सा क्वेश्चन है, टू व्हीलर स्कूटी जिसमें गियर नहीं होती, gearless two wheeler. Second question आपके सामने है, what should you do when you see a traffic sign of a school nearby. अब क्वेश्चन पूछ रहा है कि अगर आपके पास में किसी स्कूल का ट्रैफिक साइन दिखाई देता है तो आपको क्या करना चाहिए। ऑप्शंस आपके सामने है, मैं आपको सीधा राइट आंसर बताऊंगा, आप वीडियो पॉज करके अपना आंसर मार्क कर लो।
अगर आपको ट्रैफिक साइन दिखाई देता है तो आपको क्या करनी चाहिए? तो इसका राइट आंसर है slow down and proceed carefully. आपको अपनी जो भी व्हीकल है, बाइक है, कार है, उसको धीरे कर लेनी चाहिए और धीरे धीरे जाना चाहिए, मतलब केयरफुली जाना चाहिए, क्योंकि बच्चों को पता है स्कूल में आते जाते रहते हैं और बच्चों को भागने की बहुत आदत होती है। सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू। सो इसी टाइप के क्वेश्चंस दोस्तों आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे। इसी टाइप के 50 प्लस क्वेश्चंस डाउनलोड करना चाहते हो एंड 80 क्वेश्चंस आपके सिंबॉलिक, लाइक यहाँ पे अभी क्वेश्चन में पूछा गया अगर स्कूल का सिंबल दिखाई देता है तो स्कूल का सिंबल क्या होता है, बहुत सारे कैंडिडेट्स को पता होगा, बहुत सारे कैंडिडेट्स को पता नहीं होगा। तो इसी टाइप के 80 Symbols जो कि डेफिनेटली आपके एग्जाम का पार्ट बनेंगे। अगर आप लोग डाउनलोड करना चाहते हो तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जाके अच्छे से डाउनलोड करके पढ़ के जा सकते हो। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। What needs to be kept in mind before overtaking a vehicle. किसी भी व्हीकल को ओवरटेक करने से पहले किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? तो आपको ध्यान रखना चाहिए clear visibility of the road ahead, मतलब आप अगर ओवरटेक कर रहे हो तो रोड की विजिबिलिटी आपको क्लियर होनी चाहिए, मतलब रोड साफ दिखनी चाहिए। And safe possibility of the overtaking. अगला क्वेश्चन आपके सामने है, if a driver sees the sign of slippery road ahead. अब ये साइन नहीं पता होगा लोगों को, स्लिपरी रोड अहेड की साइन क्या होती है, तो मैंने आपको प्रोवाइड करवा दी है, पीडीएफ फाइल लिंक दे रखा है, जाके आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे इन्होंने बोला है कि अगर कोई व्हीकल ड्राइव कर रहा है ड्राइवर और अगर स्लिपरी रोड अहेड का साइन देखता है तो उसको क्या करना चाहिए। ऑप्शंस आपके सामने है एंड इसका जो राइट आंसर है वो है change gear and reduce speed, मतलब उसको गियर चेंज करना चाहिए और अपनी स्पीड है व्हीकल की वो कम कर देनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है over speeding is, over speeding क्या है? तो ओवर स्पीडिंग एन ऑफेंस है that could lead to your driving licence being cancelled और सस्पेंड। मतलब आप लोग, आप लोग अपनी स्पीड से ज़्यादा चलाते हो या ओवर स्पीडिंग करते हो तो आपका जो लाइसेंस है वो कैंसिल किया जा सकता है या फिर परमानेंट सस्पेंड किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, what should be your course of action in case you see a vehicle that has met with an accident with injured passenger inside. मतलब आप लोग कहीं जा रहे हो और आप एक व्हीकल देखते हो जिसका एक्सीडेंट हो चुका है और उस व्हीकल में काफ़ी सारे घायल, इंजर्ड, घायल बोलते हैं, घायल व्यक्ति है, घायल पैसेंजर्स है, इंजर्ड पैसेंजर है, तो आपको क्या करना चाहिए? ऑप्शंस आपके सामने, इसका राइट आंसर रहेगा take measure to secure medical attention to those injured and report the accident to the closest near police station within a period of 24 hours. I think आपको समझ आ गया होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, parking of a vehicle is prohibited on dash. मतलब व्हीकल्स की पार्किंग कहाँ पर प्रोहिबिटेड होती है, कहाँ पर आप लोग अपनी गाड़ी पार्क नहीं कर सकते? फुटपाथ और ए साइड वॉक। सो इसका राइट आंसर है ना तो फुटपाथ पे पार्क कर सकते, ना फिर ना ही साइड वॉक पे।
So option number two is your right answer. अगला क्वेश्चन है the vehicle to the front of you is driving slowly, मतलब आके आगे कोई बंदा जा रहा है और बिल्कुल धीरे धीरे ड्राइव कर रहा है, and the road ahead is clear, और उसके आगे जो रोड है कम्प्लीटली साफ है, फिर भी बंदा धीरे धीरे मज़े से ड्राइव कर रहा है, आपके आगे जा रहा है, जिसके कारण आपको प्रॉब्लम हो रही है। आ, तो व्हाट शुड यू डू, आपको क्या करना चाहिए? सो, इसका जो राइट आंसर है वो है option number two, overtake the vehicle, vehicle को ओवरटेक करो from the right side, right side से करना है, ऑफ द व्हीकल अहेड। अगला है if you see a yellow light at the traffic signal, ये सबको पता है येलो लाइट का क्या मतलब होता है Traffic Signals में। सो इसका मतलब होता है slow the vehicle to stop, मतलब रेड लाइट होने वाली है तो आप व्हीकल को पहले ही स्लो कर लो, थोड़ी देर बाद रेड लाइट हो जाएगी। अगला है what does one need to be extra careful while overtaking vehicle mark with L, ये भी पता है कुछ गाड़ियों के आगे या कुछ गाड़ियों के पीछे एल का साइन होता है, उस एल का मतलब होता है लर्निंग, मतलब वो बंदा अभी गाड़ी सीख रहा है, मतलब गाड़ी तो चलानी आती है, इतना परफेक्ट नहीं है, अभी लर्निंग फेज में है। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है कि एल से चिन्हित वाहनों को ओवरटेक करते समय अतिरिक्त सावधानी बरतने की आवश्यकता क्यों है। सो, इसका राइट आंसर है the learner driver might get nervous and take a mistake, मतलब जो बंदा गाड़ी चला रहा है वो अभी परफेक्ट नहीं हुआ, ट्रेन नहीं हुआ, सीख रहा है, तो आप उसको उसके सामने तेज़ चलाओगे, ओवरटेक करोगे तो वो बंदा नर्वस हो सकता है और गलती कर सकता है, तो एक्सीडेंट के चांसेस ज़्यादा होते हैं। सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। अगला है if a vehicle is park on the side of a road at night, यदि कोई वाहन रात के समय सड़क के किनारे पार्क किया जाता है तो, तो vehicle should be locked, vehicle lock होना चाहिए अच्छे से। Park light should remain on, और पार्किंग जो लाइट है वो ऑन करके छोड़ो ताकि कैंडिडेट को अंधेरे में दिखे कि यहाँ पे व्हीकल पार्क है। सो इसका राइट आंसर है option number three, all of the above. अगला क्वेश्चन है you should never try to overtake cyclist from, आपको कभी भी साइकिल सवार से आगे निकलने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। कब नहीं करनी चाहिए? ऑप्शन आपके सामने है, जब driving on a narrow road, जो बहुत पतली रोड है उसमें ड्राइव कर रहे हो, and just before you are about to turn left, and on a crow, crowded street, बहुत ज़्यादा भीड़ वाली गली में भी आपको साइकिलिस्ट को ओवरटेक नहीं करना चाहिए। सो इसका अगेन राइट आंसर है option number three, all of the above. अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है fog lamps should be used when, fog lamp का प्रयोग कब किया जाना चाहिए? ऑप्शंस आपके साथ में है और there is a mist, so right answer है इसका ऑप्शन नंबर वन। अगला if an ambulance is approaching, अगर कोई एम्बुलेंस आ रही है तो आपको क्या करना चाहिए? हाँ, तो आपको allow free passage by moving to the side of the road, मतलब आपको स्पेस देना चाहिए ताकि एम्बुलेंस आगे चली जाए, क्योंकि उसको आपसे ज़्यादा जल्दी होती है, कोई इमरजेंसी भी हो सकती है, तो आपको free passage by moving to the side of the road, मतलब आपको साइड में हो जाना चाहिए, उनको स्पेस दे देना चाहिए ताकि वो आगे चली जाए।
अगला क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करने से पहले दोबारा बोलूँगा, अगर आप लोग सेकंड पार्ट चाहते हो तो मैं पार्ट नंबर सेकंड भी आप लोग के लिए लेकर आज आता रहूँगा। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, आपको बहुत काम की चीज़ें मिल जाएगी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उसको अच्छे से कर लेना। सिंबल वाला पार्ट तो ज़रूर से ज़रूर करके जाना, ठीक है। जो 80 Symbols मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ, ज़रूर से ज़रूर करके जाना, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, last but not the least, where is the use of horn prohibited. तो आप हॉर्न वगैरह बजाते हो तो कहाँ पर इन हॉर्न का जो यूज़ है वो बंद है, ये बैन है या प्रोहिबिटेड है। ऑप्शंस आपके सामने, उसका राइट आंसर है near hospital and court of law. तो हॉस्पिटल के पास और कोर्ट ऑफ लॉ में हॉर्न आप लोग नहीं बजा सकते। सो ये थी कंप्लीट पीडीएफ। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना, और नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो आप लोग कमेंट कर सकते हो, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही।